प्रेंस से आई प्रिसिला मुलेर का कहना है कि उसे नवरात्र पर्व और मातकी उपासना ने बहुत अधिक प्रभावित किया है उन्हें इस देश का कल्चर गर्बा बहुत ही अच्छा लगा है इसके बाद वो भारत आने की बात कह रही है प्रिसिला ने कहा कि फ्रेंस में 18 वर्ष की उम्र के बाद माबाप अपने बच्चों को जीवन जी ने अकेले छोड़ देते हैं लेकिन भारत में परिवार एहम है सेयुक्त परिवार में माता पिता दादा दादी का आखिर तक साथ रहना वाकई में अद्भुत है यही कारण है कि दूसरे देशों से भारत को अलग पहचान मिली है प्रिशिला का कहना है कि वो बचपन से भारतिय संस्कृति के प्रती आकरशित है नवरात्र में भक्ती और आध्यात्म के रंग देखने के मकसद से बाला घाट आई है इसके साथ ही प्रिशिला का कहना है कि उसके जीवन में जितनी भी समस्याई थी भारतिय संस्कृति का अनुसरन करने के बाद दूर हो गई यहां की परंपरा संस्कृति, मन को सुकुन देती है परिवार में प्यार और एक दूसरे के प्रती सम्मान है जो फ्रेंस और दूसरे देशों में देखने को नहीं मिलता यहां भगवान की भक्ती मन को शक्ती देती है प्रिशला बुरी के रहने वाले ख्लेश कोरी के साथ बालक हाट पहुंची है जो खुद पांस साल से फ्रेंस में नहते हैं बहार की संस्कृत को लेकि इनका जो लगाव है बच्पन से रहा है ज़स्तमें बहुत अक्छी लगती है यह एक मपेर करते हैं फ्रेंच और इंडियन कल्चर से तो इनको जादा अच्छा लगता है इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि फ्रेंच का एक रूल है कि 18 साल के बाद जो मावाफ है वो बच्चों को अलग कर देते हैं लेकिन यहां पर सब संगटित रहते हैं परिवाद के साथ रहते हैं मिता, माता, पिता, पोते, पोती, उदाव, दावी बहुत परिवाद के संसकार से प्रिशला को भारत बहुत जादा दिल के करीब लगा है और वो चाहती हैं कि हमेशा के लिए भारत में रहें पंजाब के इसरे के लिए बालाघार से हरिशले लहारे की रिपोर्ट